हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से IOLCP की। IOLCP जो कि ऊपर के लेवल से फिर से फिसलता हुआ नज़र आ रहा है, तो कहां पर ये बेस बना सकता है, क्या इसके अंदर कुछ अभी स्ट्रेंथ है ऊपर जाने की, तो स्ट्रेंथ को भी हम चेक करेंगे, लेवल चेक करेंगे। एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। अगर हम लॉन्ग टर्म के चार्ट के ऊपर देखें तो आपको इस टाइप से चार्ट दिखाई देगा। अगर नौ हज़ार तेरह की बात करें तो बीस रुपये के आसपास ये स्टॉक चलता था, और इवन अगर देखें दो हज़ार सत्रह में तो अड़सठ रुपये के आसपास था। वहाँ से स्टॉक जो है नौ सौ रुपये के आसपास पहुँचा, एट नाइन्टी एट रुपीज़ के आसपास देख सकते हैं यहाँ तक स्टॉक पहुँचा है। वहाँ से देखिए फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा की करेक्शन ऑलरेडी इसके अंदर हो चुकी है। थ्री फिफ्टी फाइव के आसपास स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा है। तो मंथली चार्ट पे देखिए एक तो forty three point four six के आसपास की आरएसआई है, यानी कि हमें सिक्सटी के आरएसआई चाहिए, वहाँ से काफ़ी कम है। जब जब इसने सिक्सटी के लेवल को ब्रेक किया है तब तक इसके अंदर एक अच्छा उछाल आता हुआ नजर आया, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आरएसआई काफ़ी ज़्यादा कम है मंथली चार्ट के ऊपर। तो वीकली चार्ट पे देख लेते हैं किस टाइप का है। तो वीकली चार्ट पे देखिए thirty seven point four zero की आरएसआई है, यानी यहाँ पर भी स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा कम है। सिक्सटी की चाहिए बट थर्टी सेवन के आसपास की है, तो यहाँ पर भी स्ट्रेंथ उतनी अभी नहीं है। अगर देखें तो एक चार्ट पैटर्न को ये फॉलो कर रहा है वीकली चार्ट के ऊपर। जो हाई लगाने के बाद जो स्टॉक का ट्रेंड है वो बिल्कुल लोअर साइड में है और स्टॉक देखिए इस टाइप से नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। आप बिल्कुल क्लियर देख सकते हैं एक अच्छे खासा सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन इसके ऊपर बने हुए हैं। स्टॉक नीचे के लेवल से बाउंस बैक जरूर करता है बट ऊपर के लेवल पे सस्टेन नहीं कर पाता है और इस लाइन को ब्रेक नहीं कर पाता है। तो आप देखेंगे मल्टीपल टाइम इस लाइन के आसपास स्टॉक आया जरूर है बट इस लाइन को ये ब्रेक नहीं कर पाया है। और नीचे के लेवल पे देखिए बार बार इस लाइन के आसपास ही सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप बात करें रिसेंट जो इसने बेस बनाया था इस लाइन के आसपास ही इसने बनाया है, लगभग आप देखेंगे 348 का और उससे पहले 330 के आसपास का, और स्टॉक देखेंगे तो 292 के लेवल तक भी गया है। तो रिसेंट में जो लोज इसके बने हैं वो बिल्कुल आप देख सकते हैं फिर से टेस्ट करता हुआ स्टॉक जो है नज़र आता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए जो डेली चार्ट है इस टाइप से पूरा का पूरा आपको दिखाई देगा। जैसे मैंने बताया ऊपर के लेवल से जो स्टॉक है इन दो लाइन्स के बीच में चलता हुआ नज़र आ रहा है। तो आप देखिए बिल्कुल अपना जो इस लाइन के ऊपर यहाँ से जो स्टॉक ने चढ़ना स्टार्ट किया, जो मैंने कहा जो रिसेंट के इसके लो थे, तो आप देख सकते हैं इस बड़ी वाली कैंडल का जो लो था 353.70 के आसपास का है, यानी इस लाइन के ऊपर बिल्कुल आपको नज़र रख के चलना है। अगर इस लाइन के नीचे की ब्रेकडाउन ये देता है तो स्टॉक फिर से काफ़ी वीक होगा और इवन थ्री हंड्रेड थर्टी और उसके बाद थ्री हंड्रेड टेन और टू नाइन्टी के लेवल टेस्ट करता हुआ नज़र आ सकता है, यानी 300 की रेंज के अंदर स्टॉक पहुंच सकता है। अगर डेली चार्ट पे भी देखें तो 36 के आसपास की आरएसआई है, यहाँ पर भी हमें 50 की चाहिए बट यहाँ पर भी काफ़ी कम है। तो किसी भी टाइप का कोई उछाल आए आपको तब तक इसके अंदर पैसा नहीं लगाना है जब तक स्टॉक इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ ना निकल जाए। आपको लॉन्ग टर्म के लिए अगर पैसा लगाना है तो इस लाइन के ऊपर का हमें ब्रेकआउट चाहिए चाहिए। अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए पैसा लगाना है तो कोई ब्रेकआउट जिस टाइप का बनता है तो उसके ऊपर आप पैसा लगा सकते हैं। बट अगर आपको ब्रेकआउट प्ले करने हैं तभी आपको इसके अंदर पैसा लगाना है, अदरवाइज आपको इसको अभी अवॉइड करके चलना है। और किसी टाइप का लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट अभी इसके अंदर नहीं बनता है, क्योंकि ट्रेंड पूरी तरह से डाउन ट्रेंड है। ऐसा नहीं है कि 50% डाउन आ गया है तो ये स्टॉक अभी खरीदने की रेंज में है। तो अभी देखना है किस लेवल तक ये नीचे जा सकता है, या कहाँ पर इसका ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आएगा, या ये पॉजिटिव स्ट्रेंथ के साथ बाउंस बैक करेगा, उसके बाद हम इसके अंदर कोई भी फ्रेश बाय या फिर एवरेज, एवरेज आउट करने की सलाह देंगे। बट अभी जो इसका पैटर्न है टोटली जो है डाउन ट्रेंड के अंदर आप देख सकते हैं, यहाँ से स्टॉक ने बढ़ना स्टार्ट किया 290 का लेवल लगाने के बाद, तो यहाँ पर एक अच्छा इस टाइप का ट्रेंड चला और यहाँ पर फिर से ब्रेकडाउन किया और स्टॉक फिर से नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। तो बिल्कुल 348 के आसपास नजर रखिए, 348 को ब्रेक करता है तो 330 और देन 292 के लेवल फिर से टेस्ट करता हुआ स्टॉक नजर आ सकता है। तो बिल्कुल इसके अंदर ध्यान से ही आपको ट्रेडिंग करनी है, इन्वेस्टमेंट का कोई नजरिया अभी इसके अंदर नहीं है जब तक इसका ट्रेंड चेंज नहीं होता है। और स्टॉप लॉस लगा के इसके अंदर ट्रेडिंग कीजिए, अदरवाइज आप फंसते हुए नजर आ सकते हैं। स्ट्रेंथ किसी भी चार्ट के ऊपर नहीं है, अगर डेली देखें, वीकली देखें या मंथली देखें, स्ट्रेंथ बिल्कुल भी नहीं है, तो अभी इसको अवॉइड करके चलना चाहिए। थैंक यू, धन्यवाद।